ताजमहल वास्तव में एक खूबसूरत जगह है। जब आप यात्रा करते हैं तो सुनिश्चित करें कि आप पृष्ठभूमि के रूप में समाधि के साथ अपनी और अपने पति की तस्वीर लेते हैं। कौन जानता है, सम्राट ने अपनी पत्नी को मृत्यु के बाद उसकी याद के लिए इस तरह के संसाधनों को समर्पित करने के लिए प्यार किया था आपके ऊपर। सबसे महत्वपूर्ण मुगल साम्राज्य वास्तुशिल्प चमत्कारों में से एक अभी भी आगरा, उत्तर प्रदेश, भारत में अपनी सुंदरता और चालाकी के साथ खड़ा है। ताजमहल एक सफेद संगमरमर है जिसे मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी तीसरी पत्नी मुमताज महल की याद में बनवाया था। अरबी भाषा में ताजमहल को महलों का ताज कहा जाता है। इसे एक ऐसे राष्ट्र में इस्लामी कला का आभूषण कहा जाता है जो मुख्य रूप से हिंदू है। जैसे कि मुगल साम्राज्य के विस्तार के मामले को दिखाने के लिए यह इस्लामी, फारसी, ओटोमन तुर्की और भारतीय वास्तुकला शैलियों सहित साम्राज्य के सभी कोनों से आर्किटेक्चर को जोड़ता है। नीचे कुछ तथ्य दिए गए हैं जो आपको ताजमहल के बारे में दिलचस्प लग सकते हैं। एक, ताजमहल का निर्माण बाईस हजार मजदूरों, चित्रकारों, पत्थरबाजों, कढ़ाई कलाकारों द्वारा किया गया था। दो, किंवदंती है कि सम्राट शाहजहां ने नदी के पार काले संगमरमर में एक और ताजमहल बनाने का इरादा किया था, लेकिन उनके पुत्रों के साथ युद्ध ने इन योजनाओं को बाधित कर दिया। तीन, दिन के अलग अलग समयों में इन परस पत्नी के बदलते मूड को मौसमी के बदलते संकेतों द्वारा अच्छी तरह से पकड़ लिया जाता है। यह सुबह में एक गुलाबी रंग, शाम को दूधिया सफेद और रात में सुनहरा होता है जब चांदनी से रोशन होता है। चार, कला और स्थापत्य प्रतिभा के जटिल काम को पूरा होने में सत्रह साल लगे। पाँच, सबसे पहचाने योग्य विशेषता मकबरे के शिखर पर सफेद गुंबद है। अक्सर इसे प्याज का गुंबद कहा जाता है। यह लगभग 35 मीटर 115 फीट तक बढ़ जाता है और चार अन्य गुंबदों से घिरा होता है। छह, ताजमहल एक प्रसिद्ध भारतीय मील का पत्थर और पर्यटक चुंबक है, जो हर साल एक लाख से अधिक पर्यटकों को आकर्षित करता है। सात, हमेशा की तरह इस मकबरे के बारे में अफवाह फैल रही है। यह अफवाह है कि सम्राट ने आदेश दिया कि सभी कार्यकर्ता जो मकबरे पर काम करते हैं, उनके हाथ काट दिए जाते हैं ताकि कोई भी ऐसा कुछ न कर सके जो फिर से हो। आठ, अगर इसे आज बनाया जाता तो ताजमहल को जितना सुंदर बनाया जाता, उसे बनाने में सम्राट को लगभग एक सौ अमरीकी डॉलर का खर्च आता। नौ, ताजमहल के निर्माण के लिए जिन सामग्रियों का उपयोग किया गया था, उन्हें निर्माण स्थल पर एक हजार हाथियों द्वारा भेजा गया था। दस, एक हजार आठ सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान ब्रिटिश सेना द्वारा मकबरे की दीवारों से मकबरे की कई कीमती पत्थरों को तोड़ दिया गया था। ताजमहल वास्तव में एक खूबसूरत जगह है। जब आप यात्रा करते हैं तो सुनिश्चित करें कि आप पृष्ठभूमि के रूप में समाधि के साथ अपनी और अपने पति की तस्वीर लेते हैं। कौन जानता है, सम्राट ने अपनी पत्नी को मृत्यु के बाद उसकी याद के लिए इस तरह के संसाधनों को समर्पित करने के लिए प्यार किया था आपके ऊपर।